हेलो बच्चों, प्यारे बच्चों, आप लोगों के सामने आज एक नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है, चैप्टर नंबर सेवन। कौन सा शुरू होने जा रहा है? चैप्टर नंबर सेवन। और बच्चों ये चैप्टर नंबर सेवन, ये चैप्टर नंबर सेवन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि इसमें इंपॉर्टेंट एक वो चीज है जो आज तक आप लोगों ने कभी भी अपने सिलेबस में नहीं पढ़ी है, किसी भी ईयर में, यानी ना टेंथ में ना नाइन्थ में, एट्थ में, किसी भी साल में आपने ये नहीं पढ़ा है। ये एक नया ही टॉपिक है। और प्यारे बच्चों इस नए टॉपिक में, इस नए टॉपिक में एक ऐसा मजा है कि आप लोगों ने जो अभी तक किया है लेकिन उसके बारे में सोचा नहीं। मतलब आप लोगों ने पहले कई बार ये काम कर चुके हैं, लेकिन अभी तक, लेकिन अभी तक आपने ये बात नहीं सोची कि भाई इसमें ऐसा भी तो हो सकता है, इसमें ऐसा भी तो हो सकता है, क्या हम इस टाइप के इतने कंडीशन भी तो बना सकते हैं। लेकिन वही, वही बात है कि जब तक हमारे दिमाग पे इस चीज की छाप नहीं पड़ती कि हाँ जी ऐसा भी हो सकता है, तब तक हम उस बारे में सोचते भी नहीं। और अगर हम सोच लेते हैं तब तो भाई हम खुद का ही एक अपना टॉपिक जनरेट करते हैं। जैसे ये Permutation Combination का जो चैप्टर है, जरूर किसी के माइंड में स्ट्राइक किया होगा तभी तो ये चैप्टर बना, ठीक है। और आज हम वो पढ़ रहे हैं उसी चीजों को, तो क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हम लोगों के माइंड में वो बात स्ट्राइक नहीं की गई और फिर हमने उसे पढ़ा, और पढ़ने के बाद आज हम लोग इन चीजों को अच्छे से समझ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं permutation and combination. Permutation and combination, ठीक है बच्चों। तो बच्चों Permutation Combination में क्या होता है कि हमें कुछ ग्रुप्स दिए होते हैं और उन ग्रुप्स की हमें अरेंजमेंट तैयार करनी होती है। हमें क्या करनी होती है? अरेंजमेंट तैयार करनी होती है। और जब हम इन ग्रुप्स की अरेंजमेंट को तैयार करते हैं तो हमारे सामने नए-नए पड़ाव आते हैं, नए-नए स्टेप्स आते हैं, और उन्हीं स्टेप्स को ध्यान में रखते हुए हम उसको सॉल्व करते हैं और उसका सॉल्यूशन निकालते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपसे ये मैंने कहा, आपसे मैंने ये कहा कि भाई कि अगर मान लीजिए आपके पास, मान लीजिए आपका नाम है फॉर एग्जाम्पल आशा, ठीक है जी, आशा नाम है आपका, ठीक, या आशा नहीं लेते हैं, कुछ ऐसा लेते हैं जिसमें सारे वर्ड अलग हो, ईशा ले लेते हैं, अब तो सही है, सारे अलग हो गए, ठीक, सारे लेटर्स अलग हो गए, ठीक। अब क्या है बच्चों, ये ईशा वर्ड बने गया है तो इससे पर्टिकुलर एक नाम सजेस्ट होता है कि हाँ भाई ये किसी लड़की का नाम होगा। लेकिन अगर बच्चों मान लीजिए ये ऐसे है और इसको पलट के मैं ऐसे कर दूं, अब कैसा लग रहा है? ईशा, है ना? अब मैं इसको ऐसे कर दूं, ऐसे कर दूं, या मैं इसको भाई क्या कर दूं, ऐसे कर दूं भाई, ऐसे कर दूं। तो मतलब क्या है, देख रहे हैं हम लोग कि बच्चों वर्ड एक पर्टिकुलर मीनिंग दे रहा था, लेकिन अब क्या है, इसको हमने प्लेस से अलग चेंज कर दिया तो ये अब मतलब दे नहीं रहा। तो इसका मतलब क्या है बच्चों, एक बात बताओ कि हमारे पास इंग्लिश में है तो वही 26 लेटर, इंग्लिश में है तो वही 26 लेटर, लेकिन उन्हीं 26 लेटरों में से ही हम लोग जब सही से किसी चीज को अरेंज करें तो कोई एक मीनिंगफुल वर्ड बनता है, और सही से अरेंज ना करे तो उससे एक मीनिंगफुल वर्ड नहीं बनता है। तो इसी के ऊपर एक हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, Permutation and Combination, कि आपके पास अगर कोई लेटर है या कोई वर्ड है तो उस वर्ड में लेटर की अरेंजमेंट कैसे विद मीनिंग और विदाउट मीनिंग दोनों आप पता कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे यहां पे ईशा लिखा तो समझ में आया, लेकिन क्या इस नाम से कोई भी समझ में आ रहा है, बताओ। ठीक है, ईशा लिखा, यहां पे मैंने ये ईशा लिख दिया, ये है समझ में आ गया, ये वर्ड है। लेकिन जैसे ही मैंने अब इसको चेंज करना शुरू किया तो क्या बच्चों हमें इसका कोई भी मतलब निकल के दिखाई दे रहा है? नहीं, कोई भी मतलब निकल के दिखाई नहीं दे रहा है। तो बच्चों कि हमें यहाँ पे यही चेक करना है कि कैसे कैसे हम लोग with meaning without meaning words को, वर्ड्स सॉरी वर्ड्स के लेटर को अरेंज करते हैं। ठीक है, शुरुआत में थोड़ा अजीब है लेकिन जब करने लगेंगे तो बहुत मजा आएगा। ठीक है, जैसे मैं एक क्वेश्चन लेता हूं आपके सामने, एक क्वेश्चन लेता हूं आपके सामने, example number first, example number first कह रहा है find the number of four letter word. एक फोर लेटर का वर्ड है विद और विदाउट मीनिंग, चाहे मतलब निकले चाहे मतलब ना निकले, which can be formed out by the word rose where the repetition of the letter is not allowed. हाँ जी, आपके पास एक वर्ड है बच्चों रोज, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है ये। आपके पास एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट में कह रहा आपके पास एक गिवन वर्ड है फोर लेटर का रोज। अब कह रहा बताओ इसको कैसे अरेंज करें, इसको कैसे अरेंज करें कि एक मिनट बच्चों, हाँ जी बच्चों, सॉरी एक कॉल आ गया था अर्जेंट, ठीक है। अच्छा बच्चों, गिवन वर्ड, ठीक है, गिवन वर्ड आपको क्या दिया हुआ है, रोज दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है बच्चों, रोज। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा आप, ठीक है, ध्यान से सुनिए। इसने कहा कि इसको, इस वर्ड को ऐसे अरेंज करो कि इसका मतलब निकले ना निकले हमें कोई लेना देना नहीं, बस अरेंज करके बता दो कि कितनी अरेंजमेंट बनेगी, क्या कि कितनी अरेंजमेंट बनेगी। तो आइए शुरू करते हैं। हाँ जी, arrangement number first R O S E, arrangement number two R O E S, arrangement number three, मैं बस क्या कर रहा हूं, इनके प्लेस को चेंज करते जा रहा हूं। आर भाई ओ की जगह यहां ई कर दो शिफ्ट, ई ओ एस, फिर फोर्थ आर, हाँ जी, अब क्या करेंगे और शिफ्ट कर दो ई एस ओ, ठीक है, और शिफ्ट कर दो, ठीक है, और शिफ्ट कर दो, क्या कर दूंगा आर एस ई ओ, ठीक है, और शिफ्ट कर दो भाई, और शिफ्ट कर दो, क्या बनेगा भाई आर एस, ठीक है, ओ ई, क्या बन जाएगा ओ ई, इस तरीके से। तो हमने क्या देखा बच्चों कि एक बार हमने जब ये किया तो भाई छह केस बने। अब क्या करो रोज के साथ, भाई एक बार आर आगे था, अब एक बार ओ आगे कर लो, O R S E, O R S E. अब इसी का सेकंड बनाओ ओ भाई आर ई एस, फिर इसी का थर्ड बनाओ ओ, ठीक है, ई आर एस, फिर इसी का फोर्थ बनाओ ओ ई एस आर, ठीक है, फिर इसी का फिफ्थ बनाओ ओ, ठीक है, एस ई आर, फिर इसी का सिक्स्थ बनाओ ओ एस आर ई, ठीक है भाई। तो ये बन गया हमारे पास, ठीक। इसी तरीके से, इसी तरीके से अब एक बार एस को आगे रख के देख लो, एस आर ओ ई, फिर इसी का एस आर ई ओ, फिर इसी का third S R sorry S E R O, फिर फोर्थ एस ई ओ आर, फिर फोर्थ एस ओ ई आर, फिर फिफ्थ एस ओ आर ई, ठीक है जी, ठीक।
अच्छा अगला, अब एक बार आर को आगे, एक बार ओ को आगे, एक बार एस को आगे, अब की बार किसको, ई को आगे, तो फिर बचा क्या, आर ओ एस। हाँ जी, अब क्या करेंगे, ई अपनी जगह, आर एस को आगे, ओ को पीछे, थर्ड ई आर। हाँ जी, अब क्या बनेगा, सॉरी एस को इधर, एस को इधर, आर ओ, फोर्थ ई। हाँ जी, अब क्या बनेगा जल्दी बता दो। हाँ जी, E S O R, fifth E इधर कर दो, ओ एस आर, ठीक है, फिर ये सिक्स्थ बनेगा ई ओ आर एस। तो बच्चों कुल मिला के हमने देखा छह केस इसके, छह केस इसके, छह केस इसके, छह केस इसके, तो छह प्लस छह प्लस छह प्लस छह बराबर चौबीस। तो इसका मतलब बच्चों मैं रोज वर्ड को विद और विदाउट मीनिंग अरेंज करके 24 क्या बना सकता हूं, वर्ड बना सकता हूं, चाहे उसका मतलब निकले चाहे उसका मतलब ना निकले। लेकिन बच्चों पहले आप इसको नोट करो, फिर मैं इसके बारे में बात करूंगा, पहले आप इसे नोट करो। चलिए, आपने वीडियो पॉज करके ये नोट कर लिया होगा, लेकिन बच्चों आप मुझे बस एक बात इतनी सी बता दो कि क्या, चलो ठीक है आज आपके सामने रोज वर्ड है तो आपने ये करके देख लिया, पांच मिनट में हो भी गया, लेकिन अगर खुद वर्ड Permutation होता तो ये करना कितना पॉसिबल होता? देख सकते हो कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह लेटर को इस तरीके से अरेंज करना, हालत खराब हो जाएगी भाई, चाहे कोई भी टीचर। तो इसका मतलब ये साबित होता है कि भाई ये एक ऐसी चीज है जो एक बेवकूफी को हमारे रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी हम लोग अगर इस तरीके से क्वेश्चन को करने की सोच रहे हैं या कोई टीचर आपको इस तरीके से कराने की सोच रहा है, तो भाई ये एक सरासर दिमाग के ऊपर हमला है, ठीक है। और दिमाग के ऊपर हमला नहीं किया जाता, दिमाग को कूल रख के सॉल्यूशन दिखाया जाता है, आसान से आसान। इसी का नाम भैया मैथमेटिक्स में Permutation कॉम्बिनेशन है। तो आओ, ये एक बहुत बड़ा तरीका सीख लिया और सीख के आज ही भूल जाना है, बस हमें अब आंसर से मतलब होना चाहिए। किससे मतलब होना चाहिए? आंसर से। और एक बात और भी बोली गई है कि कोई रिपीट नहीं होना चाहिए, तो देख लो कहीं पे भी क्या कोई रिपीट है? नहीं, कोई भी लेटर आया है तो एक ही बार आया है। तो चलो अब इतना बड़ा करने से अच्छा है मैं आपको डायरेक्ट दिखाता हूं। हाँ जी, क्या चाहिए हमें? हमें चाहिए number of ways of words with और विदाउट मीनिंग, विद और विदाउट मीनिंग। हमें यही चाहिए ना बच्चों, हमें विद और विदाउट मीनिंग चाहिए। तो बस कुछ नहीं करना है, बस इतना देखना है कितने लेटर हैं, उतने ही डब्बे बना दो, जितने लेटर हैं उतने ही डब्बे बना दो। अब क्या बोला उसने कि रिपीटिशन अलाउड नहीं है, रिपीटिशन अलाउड नहीं है, मतलब पहले डब्बे में मैं इन चारों में से कोई एक डिजिट, कोई एक लेटर रखूंगा, ठीक है, सही बात है। एक बार देखा था आपने आर था, एक बार ओ था, एक बार एस था, एक बार ई था, ठीक। फिर फिर क्या हुआ, फिर करना मल्टीप्लाई, फिर क्या करना मल्टीप्लाई। अब जब चारों में से कोई एक इसमें पुट कर दूँगा तो बचेंगे कितने, तीन, बचेंगे कितने, तीन। तो अब क्या रहेगा, तीनों में से कोई एक इसमें पुट होगा। यानी अगर आप आर रख देते हो तो ओ एस ई में से तीनों में से कोई एक रखा जाएगा, सही बात है। अगर ओ रख देते हो तो आर एस ई में से तीनों में से कोई रखा जाएगा, एस रख देते हो तो आर ओ ई में से रखा जाएगा, और ई रख देते हो तो आर ओ एस से रखा जाएगा, ठीक है। तीन रख दिए, अच्छा चारों में से कोई एक, तीनों में से कोई एक, अब बचा क्या, दो, तो दोनों में से कोई एक। अब क्या बचा, अकेला, तो ये मल्टीप्लाई कर दो, चार तिया बारह दूनी चौबीस। तो देखो क्या आपके पास चौबीस ही अरेंजमेंट थे, हाँ कि ना, जल्दी बता दो, क्या आपके पास चौबीस ही अरेंजमेंट नहीं थे? जी बिल्कुल थे, आपके पास चौबीस ही अरेंजमेंट थे। इसी तरीके से बच्चों अगर मान लीजिए आपके सामने मैं कोई एक अपनी तरफ से क्वेश्चन लेता हूं, अ, क्या क्वेश्चन ले लें, ऐसा क्वेश्चन ले लो जिसमें वर्ड रिपीट ना हो, ठीक है। हाँ जी, तो इसका, इसका बनाओ नंबर ऑफ वेज विद और विदाउट मीनिंग। हाँ जी, तो कैसे बनेगा, कितने, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ये तो भाई नौ डब्बे आ गए, तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो भाई कितने हैं, तीन तीन छह तीन नौ, तो यानी इसमें नौ में से कोई एक, नौ में से कोई एक, फिर आठ में से कोई एक, सात में से कोई एक, छह में से कोई एक, पांच में से कोई एक, चार में से कोई एक, तीन में से कोई एक, दो में से एक, कोई एक में से एक, ठीक है। इन सब के आपस में मल्टीप्लाई कर दो, इतने वर्ड आप लोग बना पाओगे। तो चलो करके देखें जरा, हैं, ट्राई मारे। चलो आसान आसान करते हैं, पहले आसान आसान करते हैं। पांच चौके बीस तिया साठ दूनी एक सौ बीस, आसान आसान किया हमने, एक सौ बीस, एक सौ बीस सिक्के यानी कि बारह छह बहत्तर, सात सौ बीस, ठीक है। अब क्या करेंगे, सात सौ बीस सत्ते सेवन ट्वेंटी सेवन जा, हाँ जी, तो कितना हो जाएगा, जीरो फोर वन और ये फिफ्टी, फिर एट से मल्टीप्लाई कर दो तो जीरो थर्टी टू और ये फोर्टी, अब नाइन से कर दो, जीरो अट्ठारह सत्ताईस और एक अट्ठाईस और छत्तीस, ये आएगा अच्छा आंसर। तो यानी इतने वर्ड्स आप यानी विद और विदाउट मीनिंग इससे एडुकेशन से बना सकते हैं। किससे बना सकते हैं, एडुकेशन से बना सकते हैं। तो देख लीजिए बच्चों, अब सोचो ये तो नौ का था तो इतने बने, ये तो ग्यारह का था तो सोचो कितने बनते, समझ रहे हो। तो इस तरीके से बच्चों हम लोग इसका पूरा आंसर निकाल लेते हैं, ठीक है। जल्दी नोट कीजिए, फिर इसके बाद मैं आपको एग्जाम्पल नंबर टू करवाता हूं। आज सेवन पॉइंट वन खत्म करा दूंगा। चलिए नोट कर लिया होगा।
हम्म। चलिए क्वेश्चन नंबर टू कह रहा बच्चों आपके पास फोर डिफरेंट फ्लैग्स हैं। Example number two, number of different colour flags, different colour flags, हाँ भाई फोर, चार डिफरेंट कलर के फ्लैग हैं, ठीक है, ठीक है। और हमें सिग्नल बनाने हैं, फ्लैग से हमें क्या बनाना है, सिग्नल बनाना है। फ्लैग से हमें क्या बनाना है, सिग्नल बनाना है। और सिग्नल जो बनाना है वो दो कलर को मिला के बनाना है। कैसा बनाना है, दो कलर को मिला के बनाना है, ठीक है बच्चों। और साथ ही साथ कह रहा है कि आ, क्या दो कलर को मिला के बनाना है, और हाँ कलर सेम नहीं होने चाहिए, दोनों कलर अलग-अलग होने चाहिए, ठीक है। और भाई आपको पता है झंडा ना कुछ इस टाइप का बना रहे हैं वो लोग, इस टाइप का ऐसे, ठीक है। ऊपर वाले में कोई डिफरेंट कलर है और इस वाले में कोई और कलर है, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने अलग-अलग टाइप के कलर लिए हैं, ऊपर वाले में कोई अलग कलर, दूसरे वाले में कोई अलग कलर, लेकिन कलर उसके पास कितने हैं, चार ही हैं। तो बताओ इन चार कलर से वो टोटल कितने कलर के झंडे बना देगी, टोटल कितने कलर के झंडे फ्लैग्स बना देगी। तो बस बात खत्म, number of ways of flag, flag combination, number of ways of flag combinations, combinations. हाँ जी, झंडा एक ऊपर चाहिए एक नीचे चाहिए, तब जाके एक झंडा बनेगा। तो भाई देखो ऊपर वाले कलर के लिए, ऊपर वाले कलर के लिए तो मेरे पास चारों ऑप्शन है, चारों में से भी कोई एक। लेकिन नीचे वाले के लिए मेरे पास कितने ऑप्शन है, बचे तीन, क्योंकि अगर मैं कोई भी एक कलर रख दूंगा तो मेरे पास तो तीन ही कलर बचेंगे, तो तीन। तो टोटल मैं कितने फ्लैग बना सकता हूं बच्चों, फोर थ्री जा ट्वेल्व, बारह फ्लैग बना सकता हूं। मैं कितने फ्लैग बना सकता हूं बच्चों, बारह फ्लैग बना सकता हूं, कोई दिक्कत? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, ठीक है। तो देख रहे हो बस सिर्फ थोड़ा सा सोचना है और आंसर निकाल देना है। Question example number three, example number three कह रहा how many two digit even number, how many two digit even number can be formed from the digit one two three four five if the digit can be repeated, if the digit can be repeated. चलो बच्चों अब देखो, हाँ जी हमें क्या है, the given numbers are, the given numbers are one two three four five, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये हमारे, हमें नंबर दिए हुए हैं। और हमें क्या बनाना बच्चों, two digit even number, number of ways of two digit इवन नंबर हमें बच्चों ये बनाना है, ठीक है। Number of digit, number of ways of two digit even number बनाना है। बच्चों टू डिजिट इवन नंबर का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे हमें दो डिजिट के हिसाब से बनाना है। और एक बात और कह दी है, डिजिट कैन बी रिपीटेड। भाई डिजिट को मैं रिपीट कर सकता हूं। अब तक हमारे पास कलर जो था वो रिपीट नहीं कर सकते थे, रोज वाले में भी रिपीट नहीं कर सकते थे, लेकिन इस वाले में हम रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों ध्यान से सुनना, एक बात बताओ, इवन नंबर की शर्त क्या होती है? इवन नंबर बनाने की शर्त क्या होती है कि जिसके भी लास्ट में, जिसके भी वंस प्लेस में, ये वंस प्लेस है, ये टेंस प्लेस है, हिंदी में अगर बोलूं तो इकाई का अंक है, कुछ बच्चे होंगे जो हिंदी मीडियम से आए होंगे, और ये दहाई का अंक है, इकाई का अंक, दहाई का अंक, वंस टेंस। तो बच्चों इवन नंबर क्या कहता है कि जिसका भी वंस जीरो टू फोर सिक्स एट होगा, जिसका भी वंस इकाई का अंक, वंस डिजिट इकाई का अंक जीरो दो चार छह आठ होगा, वो इवन नंबर होगा। सही बात है। उसके बाद आगे कोई सा भी नंबर हो, कोई लेना देना नहीं है, बस वंस के डिजिट में ये होना चाहिए, ठीक है। अच्छा तो ये बताओ यहां पर ऐसे कितने डिजिट हैं जो इवन नंबर हैं? तो भैया दो हैं, टू और फोर। कौन कौन से हैं? टू है और फोर है। तो यानी दो ऐसे डिजिट हैं जिसको वंस पे रखना बिल्कुल कंपलसरी है कि इन दोनों को अगर हम यहां वंस पे नहीं रखेंगे तो भाई क्या होगा, हम इवन नंबर बना ही नहीं सकते। इवन नंबर पे बनाने के लिए मुझे इन डिजिट का सहारा चाहिए, जिसमें से मैं ये देख रहा हूं कि जीरो मेरे पास नहीं है, छह मेरे पास नहीं है, आठ मेरे पास नहीं है, मेरे पास क्या है, दो और चार। तो भाई दो और चार में से कोई भी एक डिजिट मेरे को यहां पे रखनी है, तो मतलब दोनों में से कोई भी एक डिजिट, ठीक है। अब आगे, अब आगे क्या रखा जाए, तो भाई मेरे को तो पहले ही बता दिया गया है कि डिजिट क्या हो रही है, रिपीट हो रही है। डिजिट क्या हो रही है, रिपीट हो रही है। और जब डिजिट रिपीट हो रही है तो मैं तो इन पांचों में से, इन पांचों में से कोई भी एक रख सकता हूं। तो आंसर आया मेरे पास दस। इसका मतलब मैं इन बच्चों, भाई इन सभी नंबर से दस इवन नंबर बना सकता हूं। कितने इवन नंबर बना सकता हूं? दस इवन नंबर बना सकता हूं। ठीक है बच्चों, फटाफट नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो हो गया नोट, अगला देखेंगे। अब आता है एग्जाम्पल नंबर फोर। अब आता है एग्जाम्पल नंबर फोर। ये बड़ा कुछ अच्छा क्वेश्चन है, प्यारा क्वेश्चन है। ये भी फ्लैग वाले की ही तरह है, मतलब फ्लैग वाला ही है क्वेश्चन, बस थोड़ा सा इसमें चेंज है। ठीक है, पहले फ्लैग हम पढ़ेंगे उसके बाद हम करेंगे। एग्जाम्पल नंबर फोर, हाँ जी, क्या है क्वेश्चन में? Find the number of different signals by different signals that can be generated by arranging at least two flag. कह रहा अब की बार हमें एटलीस्ट कम से कम दो फ्लैग का सिग्नल बनाना है। कितने का? कम से कम दो फ्लैग का सिग्नल बनाना है। इन ऑर्डर वन बिलो तो अदर, मतलब एक के नीचे एक बनाना है। और अगर हमारे पास फाइव डिफरेंट कलर फ्लैग है, ठीक है, The number of different colour flag, different colour flags कितने बच्चों इस बार हमारे पास फ्लैग जो है डिफरेंट कलर के पाँच हैं। कितने हैं? पाँच फ्लैग हैं, ठीक है। लेकिन अब की बार जो हमें नंबर ऑफ वेज बनाना है, ठीक है, number of ways of flag signals, flag signals, ठीक है, हाँ जी, हमें फ्लैग सिग्नल बनाना है जो कि क्या कह रहा है, एटलीस्ट टू। जो फ्लैग सिग्नल बनेगा वो कितने का बनेगा, एटलीस्ट टू फ्लैग का सिग्नल बनेगा। कितने सिग्नल का? एटलीस्ट टू फ्लैग का सिग्नल बनेगा। तो बच्चों जब दो फ्लैग का सिग्नल बन रहा है तो मैं क्या करूँगा, मैं भाई तो पहले मैं एटलीस्ट वर्ड का मतलब जानूँगा। पहले मैं क्या जानूँगा, एटलीस्ट वर्ड का मतलब। तो मुझे ये पता चल चुका है कि एटलीस्ट वर्ड का मतलब होता है कि ऐसा अगर लिखा हुआ है एटलीस्ट टू तो इसका मतलब टू तो होगा ही और टू से बड़ा होना चाहिए। अगर लिखा हुआ है एटलीस्ट टेन तो मतलब क्या टेन तो होगा ही और टेन से बड़ा भी होना चाहिए, लेकिन उससे छोटा नहीं। एटलीस्ट टू का मतलब टू से बड़ा हो सकता है लेकिन टू से कम नहीं। एटलीस्ट टेन का मतलब टेन से बड़ा हो सकता है लेकिन टेन से कम नहीं। तो यहाँ पे एटलीस्ट टू फ्लैग बोला है तो हम एक एक करके सारे कंडीशंस जोड़ेंगे। तो पहला, पहला if, if, if the flag signals, flag signal, if the flag signal is made up, made up of by two flags, by two flags. अगर मैं दो फ्लैग के साथ सिग्नल बनाऊँ, हाँ जी, तो दो फ्लैग के साथ अगर सिग्नल बनाऊँगा तो सीधी बात है सेम कलर का तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि सिग्नल अगर सेम कलर का बन गया तो फिर फायदा क्या। तो भाई यानी कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे पाँच में से कोई एक फ्लैग और यहाँ पे क्या होगा, चार में से कोई एक फ्लैग, तो टोटल ट्वेंटी, यानी कि दो फ्लैग का सिग्नल कितने केस बन सकते हैं, ट्वेंटी केस बन सकते हैं। Second, if the flag signal is made up of by three flags, by three flags, five, पाँच में से कोई एक, फोर, चार में से कोई एक, थ्री, थ्री में से कोई एक, मतलब भाई इसका पाँच में से कोई एक, चार में से कोई एक, तीन में से कोई एक, मतलब अगर मैं तीन फ्लैग को मिला के बनाऊँगा तो ऊपर वाले में पाँच में से कोई एक कलर रखूँगा, नीचे वाले में चार में से कोई एक कलर रखूँगा और उससे नीचे वाले में तीन में से कोई एक कलर रखूँगा। तो टोटल कितने, कितने सिग्नल्स बना सकता हूँ बच्चों मैं? क्योंकि हाँ, अब मैं तीन फ्लैग पे क्यों गया, क्योंकि उसने बोला एटलीस्ट टू, तो एटलीस्ट टू का मतलब है कि टू भी ले सकते हैं और टू से ज्यादा भी ले सकते हैं। हाँ जी, तो पाँच गुना चार गुना तीन, तो पाँच चौके बीस तिया साठ। अब third, if the flag signal is made up of by four flags, ठीक है, फोर फ्लैग्स का सिग्नल बनाएँगे अब हम। हाँ जी, तो फोर फ्लैग के सिग्नल, पाँच में से कोई एक, चार में से कोई एक, तीन में से कोई एक और दो में से कोई एक। तो टोटल कितना हो गया, पाँच चौके बीस या साठ दूनी एक सौ बीस, तो एक सौ बीस सिग्नल। और इसी तरह है fourth, if the flag signal is made up of by five flags, पूरे के पूरे पाँचों यूज कर लिए, तो पाँचों यूज कर लेंगे तो पाँच गुना, हाँ भाई पहले वाले में पाँचों में से कोई एक कलर, दूसरे में चार में से कोई एक कलर, तीसरे में तीन में से कोई एक कलर, दूसरे में दो में से कोई एक कलर और लास्ट वाले में सिंगल कलर, और ये भी कितना आएगा 120। तो उसने क्या पूछा है अब हमसे, अब उसने क्या पूछा है हमसे कि बताओ टोटल नंबर ऑफ सिग्नल्स कितने बनेंगे, total number of signals, total number of signals by these colours, signals by these colours. हाँ जी, तो कितने बनेंगे बच्चों, बस हाँ जी, दो फ्लैग वाले का 20 केस, तीन फ्लैग वाले का 60, चार फ्लैग वाले का 120, इसका भी 120, तो 120 120 कितना हो गया 240, 240 और 80, तो कितना हो गया 320। तो मतलब बच्चों टोटल 320 सिग्नल हम लोग बना सकते हैं अगर एटलीस्ट टू फ्लैग का यूज किया जाए, अगर एटलीस्ट कितने फ्लैग का यूज किया जाए, टू फ्लैग का यूज किया जाए। ठीक है बच्चों, चलो नोट करो इसे जल्दी। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन, मतलब ये हो गया, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब आते हैं हम 7.1 पे, 7.1 पे, ठीक है। वैसे तो मैं 7 पॉइंट आपको वन आपको ही दूँगा, आप करना नेक्स्ट क्लास में, फिर मैं 7.23 ये सब करवाऊँगा, ठीक है। चलिए हाँ जी, तो पहला क्वेश्चन है how many three digit number can be found by, ये आप पहला कर सकते हो। How many three digit even number, हाँ जी ये भी बना सकते हो कि इवन नंबर बनाने की शर्त मैंने बताई रखी है कि लास्ट में यानी वंस डिजिट पे इवन नंबर होना चाहिए, वो चाहे थ्री डिजिट का हो, फोर डिजिट का हो, टू डिजिट का हो, ठीक है। थर्ड भी आप कर सकते हैं, फिफ्थ, फिफ्थ मैं कराता हूँ, सॉरी फोर्थ मैं कराता हूँ, फिफ्थ और सिक्स्थ आप कर सकते हैं, फोर्थ करा रहा हूँ मैं बस। 7.1 में मैं फोर्थ क्वेश्चन करा रहा हूँ, बाकी सारे क्वेश्चन आपको खुद करने हैं, हो जाए तो ठीक, वरना मैं करवाऊँगा। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके सामने है कि बच्चों एक पाँच डिजिट का टेलीफोन नंबर बनाना है, a telephone number number of number of digits of five digits of five digits by by digits between the number between the number of zero to nine. उसने बोला है पाँच डिजिट का फोन नंबर बनाओ, किसके बीच में? जीरो से लेके नौ तक के बीच में बनाना है हमें। ठीक है, ठीक है। मैंने क्या बताया बच्चों आपको कि एक पाँच डिजिट का फोन नंबर बनाना है जो जीरो से नाइन के बीच में होगा। किसके बीच में होगा? जीरो से नाइन के बीच में होगा। ठीक है, लेकिन एक बात कही है बच्चों, मुझे पाँच डिजिट का, पाँच डिजिट में अगर फोन नंबर बनाना है, हाँ जी, अगर मुझे पाँच डिजिट का फोन नंबर बनाना है तो उसमें एक बात कही गई है, और फा-, पाँच डिजिट का जो नंबर बनाना है वो किसमें से बनाना है? जीरो, ठीक है, zero one two three four five six seven eight nine, बच्चों इसमें से बनाना है। और यही नंबर होते भी हैं फोन में, आप मान रहे हो ना इस बात को, यही नंबर होते हैं फोन के अंदर, और इन्हीं में से हमें पाँच नंबर का फोन नंबर बनाना है। पाँच नंबर का क्या बनाना है? Phone number. लेकिन उसने कहा है कि इन पाँच नंबर में से सिक्स और सेवन पहले से ही आगे दिखाई दे रहे हैं। सिक्स और सेवन जो है ये पहले से ही क्या दिखाई दे रहे हैं? आगे। इसका मतलब मुझे बस तीन में और फिल करना है। मुझे क्या करना है? तीन में और फिल करना है। ठीक है, तो बच्चों ये काम मैं जो कर रहा हूं ये रफ में कर रहा हूं, आप यहां से लिखना शुरू करेंगे। ठीक है, हाँ ये लिख, ये लिखेंगे लेकिन ये नहीं लिखेंगे, बस मैंने आपको रफ के लिए लिखवाया है। अच्छा, so the, uh, so the number of ways, number of ways to make telephone number, telephone number of five digits, of five digits. चलो बच्चों हमें नंबर ऑफ वेज बनाना है, तो कैसे बनाएँगे बच्चों? इन्होंने कहा है कि पाँच नंबर का टेलीफोन नंबर बनाओ जिसमें से सिक्स और सेवन, जीरो से लेके नाइन तक में सिक्स और सेवन पहले ही क्या है आगे फिक्स, कि ये तो भैया कोड लगेगा ही लगेगा। अब जो भी अरेंज करना है इन तीन में अरेंज करना है। तो कैसे अरेंज करेंगे बच्चों? और ये भी बता दिया है, रिपीटेड है कि नहीं है? No digit appear more than one, यानी रिपीटेड नहीं है, रिपीटेड नहीं है। तो क्या करेंगे बच्चों? तो हम लास्ट के अब अपने तीन को उठा लेंगे, तीन डिजिट को उठा लेंगे, क्योंकि बच्चों सिक्स को और सेवन को तो हमने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, तो हमारे पास तो बस लास्ट तीन ही बच गए ना डिजिट, जिसे हम इधर उधर कर सकते हैं, यानी रिप्लेस कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे बच्चों? देखो जीरो से लेके नाइन तक में टोटल दस नंबर होते हैं। जीरो से लेके नाइन तक में टोटल कितने नंबर होते हैं? दस नंबर, जिसमें से सिक्स को और सेवन को कर दिया फिक्स, सिक्स को और सेवन को क्या कर दिया यहाँ पे फिक्स। तो बचे टोटल कितने नंबर, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। तो अब हमारे पास टोटल आठ नंबर बचे। टोटल कितने नंबर बचे, आठ। और डिजिट रिपीट नहीं है तो इनमें मैं क्या कर सकता हूं, आठ में से कोई एक डिजिट रख सकता हूं, आठ में से कोई एक। यहां आठ लिखने का मतलब ये नहीं है कि मैंने आठ ही रख दिया, आठ लिखने का मतलब है, मतलब है कि बचे हुए आठों में से कोई एक डिजिट। फिर यहां पे लिखूंगा सात। अब बच्चे कहेंगे सात तो आपने पहले लिख दिया, क्यों उल्लू बना रहे हो? अरे भाई उल्लू नहीं बना रहे, इस सात का मतलब सात है, लेकिन इस सात का मतलब क्या है कि जो बाकी के सात डिजिट बच गए उनमें से कोई एक रखना है। फिर है यहाँ पे सिक्स, तो फिर से मतलब ये ना उल्लू बना रहे हो कि छह तो पहले ही रखा हुआ है। भाई इस सिक्स का मतलब सिक्स होगा, लेकिन इस सिक्स का मतलब क्या है कि बचे हुए छह नंबरों में से कोई भी एक रखना है। तो बस मल्टीप्लाई कर दो। हाँ भाई क्या होता है, एट सात छह बयालीस, आंसर आठ दूनी सोलह एक और आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस। तो यानी कि तीन सौ छत्तीस तरह के नंबर हम लोग बच्चों टेलीफोन नंबर फाइव डिजिट के बना सकते हैं। फाइव डिजिट के तीन सौ छत्तीस टेलीफोन नंबर हम लोग बना सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से आपका सेवन पॉइंट वन खत्म हुआ और सेवन पॉइंट वन के क्वेश्चन करो, नहीं आते हैं मैं बताऊंगा, मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो आप मुझे MESSAGE करके बता दें, मैं एक एक क्वेश्चन अपने हाथ से बोर्ड पर करवाऊंगा, बेफिक्र रहो, ठीक है। तो आज की क्लास को बहुत अच्छे से समझो, अगर कोई डाउट आता है तो फिर आगे मैं इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको बोर्ड पर बाकायदा कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को एक नए, एक नए टॉपिक की तरफ लेके चलूंगा जिसका नाम है फैक्टोरियल, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।